नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्तु पस्थित हूँ आप सभी के लिए एक बहुत ही महत पून जानकारी को ले करके जिहां आज कल की भाग दोड़ भरी लाइफ में स्वास्ति कुछ सही रखना एक चुनोती बन गया है और खास करके आप मैक्सिमूम ल इसका सबसे मुख्य कारण जो है वो हमारा अन्यमित खान पान है हमारी दिन चर्या है तो सबसे पहले तो अपनी दिन चर्या को ठीक करना चाहिए इसके बाद आये जानते हैं कि किसी के घुटनों में दर्ध हो रहा हो तो होता क्या है कि घुटनों में ग्रीस होता है जो की खत्म हो जाता है तो इसकी पूर्ती कैसे होगी आप पूर्ती कैसे होगी किन चीजों को आप खाएंगे तो ये ठीक हो सकता है इसी से रिलेटेड आज का हमारा ये वियो है जिहां हम बात कर रहें आज अखरोट के संबंध में अखरोट खाने से हड्या मस्बूत होती हैं और जो जोडों में ग्रीस की कमी आ जाती है उसकी आप पूर्ती हो जाती है यानि कि इससे गठिया या अर्थराइटिस जीसे हम बोलते हैं ये रोग जड़ से खत्म हो जाते हैं क्योंकि ये हड्यों के लिए भी बेहद लाफकारी होता है जिहां लेकिन अखरोट का आपको प् अर्द का नाश करेगा अखरोट इसके अलावा नॉर्मली भी आप अगर अखरोट खाते हैं तो आईए जानते हैं क्या-क्या फायदे होते हैं अखरोट खाने से अखरोट एक खानी योग्य पदार्थ होता है जो कि जगलांस प्रजाती परिवार के पेनों की संपति होती ह अख्रोट हमारी रोजमर्रा की जिंदगी में उप्योग होने वाले बहुत ही साधारन से घटकों में से एक है अख्रोट दो प्रकार के होते हैं एक काला अख्रोट और दूसरा जगलांस रेगिया यानि कि साधारन भूरे रंका अखरोट गर्मी में बढ़ना शुरू होता है और सितंबर से अक्टूबर तक फसल पक जाती है इस मोसम में अखरोट अपने आप ही पेड़ों से गिर जाता है अखरोट सौद में बहुत अच्छा होता है इसलिए इसका उपियो कई प्रकार की खाने की चीजों में किया जाता है अखरोट सिर्फ खाने में ही नहीं बलकि स्वास्त संदरी के लिए भी लाखकारी पदार थै यह एक तरह का सूखा मेवा होता है बहुत लोगों को यह दीदाफल होता है अखरोट हमारे शरीर के लिए बहुत आवश्यक होता है क्योंकि कैंसर मधुमे थाइराइड इत्यादी और भी कई प्रकार की बिमारियों से बचने के लिए यह उपयोगी और फैदेमंद है अखरोट बालों और त्वचा के लिए बहुत लाफकारी है अखरोड में पाए जाने वाले घठकों के बारे में की जाएं कि क्या क्या कितनी कितनी मात्रा में पाई जाती है क्या किलोरी 654 पानी मात्राइस की प्रatiscomed recommend 4% प्रोटीन 15.2 ग्राम, कर्भोहईडरेट 13.7 ग्राम, स्टार्च 0.06 ग्राम, शक्कर 2.6 ग्राम, फाइबर 6.7 ग्राम, वसा 65.2 ग्राम, सैचुरेटेट 6.13 ग्राम, मोनोंसैचुरेटेट 8.93 ग्राम, पोली अनसैचुरेटेड 47.17 ग्राम, ओमेगा 3 9.08 ग्राम, ओमेगा 6 38.09 ग्राम, ट्रांसवसा 0 अब विटामिन्स जानते हैं कौनसी कितनी मात्रा में होती हैं, विटामिन A 1UG, विटामिन C 1.3MG, विटामिन D 0UG, विटामिन E 0.7MG, विटामिन A 1UG, विटामिन C 1.3MG, विटामिन D 0UG, विटामिन E 0.7 Mg, विटामिन K 2.7 Ug, विटामिन B1 यानि कि थायमीन 0.34 Mg, विटामिन B2 राइबोफलेविन 0.15 Mg, विटामिन B3 यानि कि नियासीन 1.13 Mg, विटामिन B5 पंथो ठेनिक एसीड 0.57 Mg, विटामिन B6 पिरिडक्सीन बराबर ही, इसके अलावा विटामिन B12 0.54 Mg, विटामिन B6 यानि कि पिरिडक्सीन 0.5 Mg, विटामिन B12 0 Ug, फोलेट 98 Ug, कोलीन 39.2 Mg, अब आएए जानते हैं इसमें मिनरल्स कितने पाया जाते हैं, केल्सियम 98 Mg, आयरन 2.91 Mg, मैगनीशियम 158 Mg, फासफोरस 346 Mg, पोटेशियम 441 Mg, सोडियम 2 Mg, जिंक 3.09 Mg, कॉपर 1.59 Mg, मैगनीशियम 3.41 Mg, सेलेनियम 4.9 Mg, ये जो Mg हम आपको बता रहे थे, ये मिली ग्राम में मातरा है, कि इतने मिली ग्राम, आईए, अब हम सभी अखरोट की विशेष्टाएं जानते हैं, अखरोट गुलाकार होता है, जो कि अखरोट के पेणों के एक ही बीजवाले कठोर फल होते हैं, और पूरे पकने के बाद उसका गुदा उपयोग में लाया जाता है, अखरोट के बीजवाले के बाद उसका छिलका हटाने से एक जुर्रीदार आवरण वाला अखरोट मिलता है, जिसका उपयोग खाने में होता है, अखरोट का गुदा बाहर निकालने के लिए दस्तानी का उपयोग करते हैं, क्योंकि इससे तवचा में खुजली होने लगती है और तवचा का रंग भी परिवर्तित हो जाता है, यहां आवरण एक करनल से घेरा होता है, जो कि दो आधे अलग अलग भाग के बटवारे से बना होता है, इस आवरण में इंटी ओक्सिडेंट पाया जाता है, जो कि वातावरण की ओक्सिजन से आवरण के अंदर के इसमें कुछ रासायनिक तत्व होते हैं, जो कि वनस्पती को बढ़ाने से रोपते हैं और उन्हें गंदा करते हैं, इसलिए इसे फूल और सबजियों के बगीचे के पास नहीं लगाना चाहिए, अखरोट का चैन कैसे करें, अखरोट तीन अलग अलग प्रकार के आते हैं, छोटा बड़ा और मध्यम, पून रूप से इसके शेल की जांच करिए, जिस शेल में छेद या दरार हो, उसको उप्योग में नहीं लाना चाहिए, यदि आप जांच करके किसी शेल को उप्योग में लेते हैं, तो वह पक्का अंदर से कुरकुरा और फुला हुआ मिलेगा अखरोट को बाजार से खरिदते समय उसकी जांच करनी चाहिए, कि उसका रंग भूरा है या नहीं, हात में लेकर उसके वजन की जांच करनी चाहिए, इस प्रकार अखरोट का सही तरीके से चैन करके उप्योग में लाना चाहिए, अखरोट का संचय वायू रहे डिबे में सुखे और ठंडी जगह पर करना चाहिए ताकि इसमें सुर्य की किर्णे न पढ़ सकें अखरोट तीन महीने तक खराब नहीं होते हैं किन्तु इसे फ्रीज में छे महीने तक रख सकते हैं आप यदि एक साल बाद इसका उपयोग करेंगे तो शायद यह खराब हो सकता है अखरोट में दूसरे खाने की चीज को अवशोशित करने की शमता होती है जिसे खराब हो जाता है इसलिए इसे प्याज, गोभी और मचली से दूर रखना चाहिए इस प्रकार अखरोट का संचे किय अखरोट के फायदों को अब हम सभी जानते हैं अखरोट स्वास्त के लिए बहुत हिलापकारी होता है अखरोट के स्वास्त के लिए बहुत सारे फायदे हैं इसे बहुत सी बीमारियों से बचने के लिए उपयोग में लाया जाता है पहला हरिदय के लिए अखरोट में बह के स्त्राव को संभाला जा सकता है यह उमेगा-3 चर्विदार अमल शरीर में खराब कोलेस्ट्रोल को कम करता है और अच्छे कोलेस्ट्रोल के उत्पादन को बढ़ावा देता है इसलिए यह शरीर के लिए फायदे मंद है इम्मुनेटी के लिए भी यह बहुत ही अच्छा हो होता है अखरोट में बहुत अधिक मात्रा में इंटियोक्सिडेंट होता है जो कि इम्मुन सिष्टम को स्वस्थ रखता है और बिमारियों को शुरुआत से रोकता है हर रोज अखरोट को भोजन में शामिल करना स्वस्थ रहने के लिए फायदे मंद है मस्तिश्क को स्वस में मदद करता है इससे यादाश्ट भी मजबूत होती है यानि कि बढ़ती है स्तन कैंसर के लिए अमेरिकन संस्थानों ने कैंसर के लिए बहुत सारे अनुसंधान किये हैं और 2009 में इस अनुसंधान को जारी किया कि हर रोज अखरोट खाने से स्तन कैंसर के खत्रे को कम करने में सहायता मिलती है विद्रूह जनक बिमारियों के लिए अखरोट में पाय जाने वाले चर्विदार अमल से विद्रूह जनक बिमारियों जैसे अस्थमा गठिया रोग और खुजली में बहुत फायदा मिलता है अखरोट में एक बहु मेगा थ्री चर्विदार अम्ल विद्रूह जनक बिमारियों के साथ साथ हड्यों को बहुत समय तक मजबूत रखने में भी सहायक होता है अखरोट में मेला टोनीन होता है जो कि नींद के लिए बहुत अच्छा होता है साथ ही इसमें पाए जाने वाला अम्ल खून के कर तनाव को दूर करता है अखरोट में विटामीन बी कॉंपलेक्स के ग्रूप जैसे थाइमाइन राइबो फ्लेवीन फोलेट इत्यादी होते हैं जो कि गर्ववती महिलाओं के लिए बहुत जरूरी होते हैं अखरोट में फाइवर होता है जो कि पाचन शक्ति को सुचार इत्यादी में फाइवर कम मातरा में होता है डाइवीटीज को रोकने के लिए भी अखरोट का प्रयोग किया जाता है अखरोट शरीर में ग्लूकोज को कंट्रोल करता है अखरोट में पॉली अनसेचुरेटेड चर्विदार अमल होता है जो कि लीवर में इंसुलीन की रच क्लीनर होता है जो कि अंदर की सफाई करता है इससे पाचन सिस्टम को अच्छे से चलने में सहायता मिलती है अखरोट में कुछ ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो कि वजन घाटाने में सहायक होते हैं इसलिए अखरोट वजन घाटाने के लिए बहुत ही अच्छा घाटक माना जाता है यह फंगस के लिए बहुत अच्छा नहीं होता है फंगल इंफेक्शन से पाचन शक्ति और तवचा दोनों में प्रभाव पड़ता है काला अखरोट फंगल के परिणाम के खिलाफ बहुत प्रभावकारी होता है लेकिन इसके साथ दूसरा इलाज भी जरूरी होता है अखरोट स्वास्थ और खुबसूरत तवचा के लिए बहुत ही अच्छा होता है क्योंकि इसमें विटामिन B होता है यह तनाव को दूर करने में सहायक होता है जिससे तवचा में जुर्या नहीं पड़ती हैं अखरोट में विटामिन E और एंटी ओक्सिडेंट पाये जात है और तवचा स्वस्थ रहती है अखरोट के तेल से रोजाना आँखों की मालिश करना चाहिए इससे आँखों को तनाव मुक्त और साथ ही आँखों के काले घेरे को साफ किया जा सकता है तवचा में निखार लाने के लिए चार अखरोट दो चमच ओट्स एक चमच शहद एक चमच मलाई और चार बूंद जैतून के तेल को साथ में पीश कर मिला लिजिए और इस मिश्रण को तवचा में लगाईए कुछ समय बाद गर्म पानी से धो लिजिए तवचा के रंग में निखार आएगा अखरोट तवचा को संक्रमर से भी बचाता है इसलिए यह फा तक है इससे कई प्रकार के फायदे होते हैं अखरोट में पाए जाने वाले तत्व जैसे की पोटेशियम उमेगा थ्री उमेगा सिक्स और उमेगा नाइन चर्विदार अमल होते हैं जो कि बालों को मजबूत बनाने में सहायता करते हैं अखरोट के तेल से बालों को लंबे रूखे बालों की वजह से होती है अखरोट के तेल से बालों को नमी मिलती है जिससे बाल रूखे नहीं होते हैं इससे रूसी की समस्या से बचा जा सकता है इस प्रकार बालों के लिए अखरोट बहुत अच्छा उत्पाद है इससे और भी बहुत से फायदे होते हैं अखरोट के फायदे के साथ साथ कुछ एक दुश प्रभाव भी है जिनके बारे में जानना बहुत जरूरी होता है अखरोट एट एलर्जिक खाने में से एक है अखरोट से एलर्जी भी हो सकती है जिससे बचने के लिए कई तरह के आपको इलाज करने होते हैं अखरोट अन्य और शधी के साथ विपरित प्रतिक्रिया करता है इसलिए इसे डॉक्टर की सलाह के बिना उप्योग में नहीं लाना चाहिए काले अखरोट में कुछ रासाइनिक तत्व ऐसे पाये जाते हैं जो कि त्वचा में कैंसर जैसी समस्या को पैदा कर सकता है ये को शिकाओं के दीने में भी बदलाव करता है काले अखरोट में कुछ रासाइनिक तत्व ऐसे होते हैं जो कि प्रोटीन के लेवल को कम कर देते हैं जिससे DNA सेल खराब हो जाती है और परिणाम बहुत ही घातक होता है अखरोट से अश्विय विद्रोग जनक बिमारियों का भी प्रभाव पड़ता है अखरोट में पाय जाने वाले कुछ तत्व शरीर में आईरन को अवशोशित कर लेते हैं जिससे आईरन की मातरा कम हो जाती है अखरोट से लिवर और किड्नी भी खराब होने का खत्रा होता है अखरोट से तचा में घमोरियां भी फैल सकती है अखरोट से बच्चों के जन्म में भी तुर्टी हो सकती है अखरोट शरीर के तरल पदार्थ को सुखा देता है जिससे बहुत परिशानी होती है अखरोट का इस्तेमाल संभल कर करना चाहिए और डक्टर की सलाह के बिना इसे उप्योग में लाना बहुत ही कठिन सावित हो सकता है अखरोट स्वाद में बहुत अच्छा होता है इसलिए इसका उप्योग कई प्रकार के व्यंजन बनाने में भी किया जाता है बच्छों के लिए अखरोट की कैडी कई प्रकार की विधी से बनाई जा सकती है आईए देखते हैं कैसे बना सकते हैं आप बच्छों के लिए अखरोट चीनी आपको चाहिए होगा थोड़ा सा यानि कि एक बटा चार कप और शहद एक चमच पानी दो कप नमक स्वाद के अनुसार ले लिजे अखरोट तीन से चार कप एलुमीनियम फोयल ले लिजे और बेकिंग शिट ले लिजे अब इसको बनाने की विद्ध जानिए बेकिंग शिट और एलुमीनियम फोयल को एक साथ लाइन में रखिए एक बरतन में नमक पानी शहद चीनी को एक साथ मिला लिजे इस मिश्रण को गैस पर थीन से चार मिनट के लिए आँच में रख दीजे इसमें अखरोट डाल कर आँ चोटे चोटे भाग में काट लीजिए फिर इसे फ्रीज में रख दीजिए वाई रही डबे में रखिए जिसकी वदवलत ये खराब नहीं होगा इस तरह यह बच्चों का पसंदीदा व्यांजन तयार हो जाएगा ऐसे ही अखरोट का इस्तेमाल और भी कई प्रकार के व्य किया जा सकता है इस तरह अखरोट खाने से कुछ फायदे हैं और कुछ नुकसान भी होते हैं इसलिए अखरोट का इस्तेमाल आप जब भी करें तो डॉक्टर की सलाह से करें अपनी मर्जी से ना करें क्योंकि जितना फायदेमंद होता है ये उसी प्रकार से ये कई कंडिश में लोस देने वाला भी हो जाता है इसलिए डॉक्टर की सलाह के बाद आप इसका प्रयोग करें आपके लिए बेहद ही लाफकारी साबित होगा अखरोट जहां तो आज के हमारी ये जानकारी थी आप सभी के लिए अखरोट के भायदों से रिलेटेड अगली बार हम आप स